पहले हमास फिर हेजबुल्ला इसके बाद हूथ ही और अब इसरैल से भेड़ने के लिए लेबनन पहुंच शुकी है बेहत खदरनाक और एलीट फोर्स इसरैल के सैनिक 24 घंटे हर सेकंड आँखों में तेल डाल कर इसरैल और लेबनन की बॉर्डर की सुरक्षा कर रहे हैं और ऐसे वक्त में इसरैल को एक बड़ी खबर मिली है ये खबर नेतनियाहू के लिए मुसीबत पैदा करने वाली है इमाम हुसेन बिगट को सीरिया से लेबनन में शिफ्ट किया जा चुका है और लेबनन की अंदर इस वक्त इमाम हुसेन बिगट को मौजूद बताया जा रहा है ये दावा इसरैल डेफेंस पोर्स के अरबी भाशा के प्रवक्ता अविचाई अद्राई ने एक ट्वीट के जरियती है ट्वीट में लिखा गया है कि हाल के हफ्तों में इसरैल के खिलाफ फेजबॉल्ला के बुरी तरह से फेल होने के बाद अब इमाम हुसेन बिगट सीरिया से लेबनन आ गई है और इसका लीटर जुल्फिकार है इमाम हुसेन बिगट को भी इरान फंड करता है और तावा ये किया जाता है कि ये इमाम हुसेन बिगट इरान के सबसे ताकतवर सेना इसलामिक रिवलोशनरी गार्ड को रिपोर्ट करती है इमाम हुसेन ब्रिगट का सीधे लेबनन में पहुंचना गुरुआर को लेबनन से एक बार में लगातार 19 हमले और फिर शुक्रवार को हेजबुला के चीफ नस्रॉला की फायर ब्रांड स्पीट से साफ है कि मेडल इस्ट में अमेरिका और एजड्रेल के लिए खत्रा बढ़ गया है इरान के राश्वबत इब्राहिम रईसी पहले ही चे तो इसरेल ने रेड लाइन क्रोस कर दी है अगर घाजा पर ग्राउंड ओपरेशन के दौरान हमास, फिलिस्तीन और हेजबुला ने एक साथ इसरेल परहमला किया तो इनको रोकना इसरेल के लिए बहुत बड़ा चैलेंज बन जाएगा घाजा में हमास के लड़ाकों की तादाद 40 से 50 हजार के करीब है उत्तर की तरफ लेबनन में मिलीशिया हेजबुला की तादाद 1 लाग से जादा है इनके सामने इसरेल में आक्टिव और रेजर्ब फोर्स मिला कर 6 लाग से जादा सैनिक है यह आंकडे बताते हैं कि इसरेल के पास 4 गुना ताकत है लेकिन हेजबुला के चीफ नसरुला से फिर भी अमेरिका घवराता है क्योंकि नसरुला के पास अपने उजस्वी भाशनों के जरिये बड़ा संगठन खड़ा करने की और सैनिकों में जोश भरने की अदबुत क्षमता है सबसे बड़ी बात ये है कि हजबुला के पास एक ट्रेंड सेना है जिस पर विजय पाना हमास से भी ज़्यादा कठिन काम है हजबुला के पास हतियारों का विशाल भंडार है हजबुला के पास guided मिसाइले भी है जो इसराईल के अंदर तक मार कर सकती है हजबुला के पास anti-tank मिसाइलों का बहुत बड़ा जखीरा है जिसकी वज़े से इस्रेयल को नुकसान भी पहुँचा है ये मिसाइल इरान से सप्लाई की जाते रही है और ऐसी मिसाइलों का हिजबुला के पास बहुत बड़ा जखीरा है हिजबुला ने तीन तरह की अंटी टैंक गाइड़िड मिसाइल इस्तिमाल की ये है कॉर्नेट इसकी रेंज 5 किलोमीटर तक है ये रूस की मिसाइल है लेकिन अब इरान इसका देसी वर्जन देहलाविया तयार कर चुका है और ऐसी बहुत सी मिसाइल अब हिजबुला के पास है दूसरी है BGM-71 TOW एंटी टैंक गाइड़िड मिसाइल रेंज है 3.5 किलोमीटर ये अमेरिका में बनी मिसाइल है लेकिन अब इसकी नकल इरान तयार कर रहा है और इसने हिजबुला को सप्लाई की है तीसरी है 85 Concurse रेंज 4 किलोमीटर ये भी रूस ने बनाई है और अब इरान में ये दोसान नाम से तयार की जाती है तीनो मिसाइल बहुत ही घातक है 7 अक्टूबर के बाद हेजबुला सीधे जंग में नहीं कुदा था इसरेल की तरब से हेजबुला को चेतावनी लगातार दी जा रही थी लेकिन Northern Border पर जंग की शुरुआत इसरेल Defense Force की तरब से की गए क्योंकि छुटपुट शुरुआती गोलिबारी के बीच सबसे बड़ा और ताबरतोड हमला इसरेल की तरब से ही किया गया था हेजबुला के लड़ाकों की मौत जब शुरु होई उस वक्ट भी हेजबुला पसुपेश में था हलाकि ये फुल स्केल वार अभी भी नहीं है और इस तीन हफ़ते की लड़ाई में हिजबुला के अब तक पचास से ज़ादा लड़ा के मारे जा चुके हैं ऑक्टूबर के तीसरे हफ़ते में तो हिजबुला के 20 से ज़ादा लड़ा के मारे गए थे जिसके बाद इस ज़ंग में हिजबुला धीमा पड़ता नजर आया लेकिन बाद में धीरे धीरे वो इस ज़ंग में फिर वापस आ गया इरान कभी अपनी जमीन पर युद्ध नहीं लड़ेगा क्योंकि उसके रणनीतिकार बहुत होशियार है इरान की सरकार यमन, इराग और सीरिया को जमीन का इस्तिमाल करके अमेरिका और इसरैल के ठिकानों पर हमला कर रही है इन देशों में अपनी जणे जमाने के लिए इरान में बरसों की मेहनत की है और अब वो उसका फाइदा उठाना चाहते हैं लेबनन एक ऐसा ही देश है जो जंग की चपेट में धीरे धीरे आता जा रहा है लेबनन के अखबार नहार नेट में ये रेपोर्ट किया है कि इसरैल ने बलीडा इलाके के पूर्वी बाहरी इलाके में फॉस्फोरस बम से हमला किया है जिसकी वज़े से वहां मौझूद आस पास के जंगलों में भारी आग लग गई थी इन फॉस्फोरस बमों से लगी आग लंबे इलाके में फैले जंगलों तक फैल गई जिससे भारी नुकसान हुआ इसराइल की तरफ से लगातार ये कहा जा रहा है कि लेबनान हिजबुल्ला के कंधों पर बंदूग रखकर जंग में कूदने का जोखिम ना उठाए क्योंकि इस बार लेबनान बहुत बुरी तरह जंग की चपेट में आएगा और फिर ये कहकर पलार नहीं जाड़ सकता कि इस जंग में उसे हिजबुल्ला ने घसीटा है इसरेल की प्रधान मंत्री बेनमिन नेतनियाहू पहले ही ये कह चुके हैं कि लेबनान को इस बार ऐसा जवाब दिया जाएगा कि वो दूसरी जंग लडने के काबल ही नहीं बचेगा नेतनियाहू के अलावा इसरेल की रक्षा मंत्री योग गैलन्ट पहले ही कह चुके हैं कि इस युद में इसरेल का बदला ये तै करेगा कि अगले 75 साल तक इसरेल इसरेल की जमीन पर रहेगा या नहीं अभी तक हिजबुल्ला के 50 से ज्यादा लड़ाकों के मारे जाने के खबरें आ चुकी हैं लेकिन इसके बावजूद भी इसरेल की रक्षा मंत्री ने बयान ये दिया है कि अभी वो युद को विस्तार नहीं देना चाहते है नोट करने वाली बात ये है कि जब इसरेल नौधन बॉर्डर पर युद का विस्तार नहीं चाहता है तब 45 से ज्यादा हिजबुल्ला लड़ाके मारे जा चुके हैं